जी तो अगला हमारा आज का टॉपिक है वो है biological clock and circadian rhythm. Biological clock और circadian rhythm क्या कहता है? हर लिविंग बॉडी के अंदर फॉर एग्जांपल अगर हम ह्यूमन हैं तो हमारे अंदर एक क्लॉक सेट होता है। जैसे कि हम अगर रोज़ नौ बजे सोना शुरू हो जाएं तो हमें रोज़ नौ बजे, नौ बजने की देर होगी कि हमें नींद आना शुरू हो जाएगी। ये हमें कौन बताता है कि नौ बज गए हैं? ऑब्वियसली एक तो क्लॉक जहाँ पे हमने अलार्म सेट किया हुआ है, और दूसरा हमारी इंटरनल बॉडी जो है वो अपने आप को उस पॉइंट, उस टाइम के मुताबिक सेट कर लेती है। ठीक है, उसको हम बोलते हैं biological रिदम्स। क्या कि एक हर ख़ास इंटरनल के बाद वो बिहेवियर शो करना क्या कहलाता है? बायोरिदम्स, biological rhythm कहलाता है। ठीक है, चलिए हम प्लांट्स की बात करें, क्योंकि हम प्लांट्स का टॉपिक स्टडी कर रहे हैं, तो प्लांट्स की बात करते हैं। प्लांट्स में biological रिदम्स क्या होते हैं? फॉर एग्जांपल एक प्लांट है जो डे टाइम में अपने लीव्स जो है वो बिल्कुल एक्सटेंड फॉर्म में रखता है, ठीक है, लेकिन जैसे ही नाइट आती है वो अपने लीव्स को जो है यूँ लोअर कर देता है, नीचे की तरफ गिरा देता है। इसको हम बोलते हैं स्लीपिंग मूवमेंट। इसको हम क्या बोलते हैं? स्लीप मूवमेंट। अब प्लांट को ये किसने बताया कि डे ख़त्म हो गया, नाइट स्टार्ट हो गई? ठीक है, इसका मतलब क्या है कि प्लांट की बॉडी के अंदर किसी ना किसी तरीके का कोई biological clock set है जो एक ख़ास टाइम गुजरने के बाद अपनी, अपना रिस्पॉन्स शो कर देता है। उसे हम बोलते हैं biological rhythm। कि डे टाइम में ख़ास टाइम गुजरने के बाद, फॉर एग्जांपल दिन के सुबह छः बजे हैं, छः बजे, छः बजे से उसके जो है लीव्स बहुत ज़्यादा इरेक्ट कंडीशन में, लेकिन जैसे ही शाम के छः बज जाते हैं, रात के छः बजते हैं, उसके लीव्स जो हैं वो गिर जाते हैं। ये इसका क्या है कि ख़ास टाइम के बाद, एक ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद उसने अब क्या किया है कि अपनी जो है वो कोई ना कोई रिस्पॉन्स शो किया, इसको हम बोलते हैं biological रिदम्स। अब ये जो biological rhythm है पीरियडिकली, पीरियडिकली होते हैं, मीन्स ख़ास टाइम के मुताबिक होते हैं। ठीक है, अगर तो प्लांट हर ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद अपनी वो एक्टिविटी शो कर रहा है तो उसको हम बोलते हैं डायर्नल रिदम। क्या बोलते हैं? डायर्नल रिदम। क्या ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद जो उसकी कोई ना कोई एक्टिविटी शो होगी। फॉर एग्जाम्पल स्टोमेटा की अगर हम बात कर लेते हैं, बहुत से प्लांट्स जो हैं वो दिन के टाइम स्टोमेटा ओपन करते हैं, रात के टाइम ऑफ कर लेते हैं, क्लोज कर लेते हैं। तो ये इसकी क्या है कि ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद स्टोमेटा का दोबारा से बंद हो जाना क्या है, क्या है? डायर्नल रिदम है। और ये हो किसको, उसको हम कलेक्टिवली क्या कहते हैं? biological rhythm है कि इसकी बॉडी के अंदर कोई ना कोई क्लॉक सेट है जो उसको बता रहा है कि स्टोमेटा अपने क्लोज करने हैं। ठीक है, तो जो डायर्नल रिदम में जब ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद वही एक्टिविटी हर ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद परफॉर्म हो रही है, शो हो रही है, उसको हम बोलते हैं डायर्नल रिदम। ठीक है, जैसे एग्जांपल स्टोमेटा क्लोजिंग और ओपनिंग डायर्नल रिदम है। ठीक है, अब सरका circa annual rhythm, circa annual rhythm क्या है कि हमने बात बात की ट्वेंटी फोर आवर्स, अगर हर साल बाद प्लांट वो अपनी एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है, अपना वो रिस्पॉन्स शो कर रहा है, तो सर्का एनुअल रिदम होता है। सर्का एनुअल रिदम, एनुअल मीन साल, एक साल में कितने डेज होते हैं? थ्री सिक्सटी फाइव डेज। जैसे प्लांट है, एक एप्पल का प्लांट है, ठीक है, अब एप्पल का प्लांट एक ख़ास मौसम के अंदर एक फ्रूटिंग करता है। अब आपको नेक्स्ट फ्रूट लेने के लिए उसका पूरा साल वेट करना पड़ेगा और साल बाद फिर से वो क्या करेगा, फ्रूटिंग देगा। ये इसका होता है circa annual rhythm. Circa annual rhythm में प्लांट क्या करता है 365 डेज़ या पूरे साल बाद वही एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा होता है। जैसे एनुअल रिंग्स का बनना। प्लांट में जब एनुअल रिंग्स बनती हैं तो बेसिकली क्या है कि जाइलम जो है वो डेड हो रहे होते हैं और एनुअल रिंग्स बना रहे होते हैं ओल्ड जाइलम ठीक है, अब ये इसकी क्या है? सर्केनुअल रिदम है कि हर साल बाद एक रिंग बनता है, हर साल बाद एक रिंग बनता है, हर साल बाद एक रिंग बनता है। अब फ्रूटिंग क्या है कि प्लांट जो है वो हर साल बाद फ्रूट देगा, हर साल बाद फ्रूट देगा, ये क्या इसका सर्केनुअल रिदम है। तो biological रिदम्स क्या हैं कि वो क्लॉक्स हैं जो प्लांट की बॉडी के अंदर होते हैं और वो हर एक ख़ास इंटरनल के बाद कोई ना कोई रिस्पॉन्स शो कर रहे होते हैं। अगर वो रिस्पॉन्स हर ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद सेम है तो वो डाई एनुअल रिदम है। अगर वो रिस्पॉन्स साल बाद साल बाद साल बाद हो रहा है तो वो सर्केनुअल रिदम है। ठीक है जी। अब बहुत से ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिन जिन जिन्होंने अपने आप को इस क्लॉक के मुताबिक मेंटेन किया होता है कि जैसे ही कोई ऑनसेट का मतलब है सेट करना, अपने आप को उसने सेट किया होता है। अब एक टाइम गुजर गया, जैसे उसका नेक्स्ट टाइम आने वाला है उसने अपने आप को शो कर देना, वो अपनी बॉडी को इस चेंजिंग्स के लिए प्रिपेयर करता है कि अब डे टाइम में अगर उसके लीव्स थे वो इरेक्ट थे तो अब जैसे जैसे रात हो रही है वैसे वैसे वो अपने आप को इन चेंजिंग्स के लिए प्रिपेयर कर रहा है और जैसे ही रात होती है वो अपने लीव्स को डाउन कर देता है। ठीक है जी। अब बायोरिदम्स जो हैं वो बेसिकली दो स्टिमुलाई की वजह से होते हैं। एक होता है एक्सटर्नल स्टिमुलाई की वजह से हम जिसको हम बोलते हैं exogenous rhythm. External stimuli light है, ठीक है, लाइट था तो स्टोमेटा जो थे वो ओपन थे, जैसे लाइट कम है स्टोमेटा क्लोज हो गया, यानी कर लें टेम्परेचर है, टेम्परेचर क्या है कि जैसे टेम्परेचर हाई था स्टोमेटा ओपन था, जैसे टेम्परेचर लो हुआ है स्टोमेटा क्लोज हो गया। ये क्या है एक्सोजीनियस रिदम है। एक्सोजीनियस रिदम में क्या करता है, प्लांट जब वो एक्सटर्नल बॉडी से बाहर किसी न किसी स्टिमुलाई के रिजल्ट में रिस्पॉन्स शो कर रहा है। जैसे भी हमने देखी स्लीप मूवमेंट कि दिन टाइम में जब लाइट थी तो ये इरेक्ट थे इसके लिए, लेकिन जैसे ही नाइट हुई है लाइट खत्म हुई है इसके लीव्स जो हैं वो लोड हो गए हैं। ठीक है, ये क्या एक्सोजीनियस रिदम। एंडोजीनियस होता है कि इंटरनली, जैसे एनुअल रिंग्स का बनना कि प्लांट जो है वो इंटरनली हर साल बाद एनुअल रिंग्स बना रहा है, ये क्या होता है एंडोजीनियस रिदम। इसे हम बोलते हैं एंडोजीनियस रिदम कि प्लांट का अपने ही अंदरनल स्टिमुलाई की वजह से कोई ना कोई रिस्पॉन्स शो करना क्या होता है, एंडोजीनियस रिदम होता है। ठीक है जी। अब ये जो एंडोजीनियस है ये ज़रूरी नहीं है ट्वेंटी फोर आवर्स बाद भी हो सकता है और हर साल बाद भी हो सकते हैं ये प्रोसेसेस। और बहुत ऐसे मैकेनिज्म है जो इन दोनों कम्बिनेशन होते हैं जिसमें हम एंडोजीनियस भी और एक्सोजीनियस दोनों के दोनों मिलकर काम कर रहे होते हैं। जिस सिंक्रोनाइजेशन कहते हैं मिलकर मैकेनिज्म होना, पहले और दूसरे का मिलकर मैकेनिज्म होना भी एक प्लांट की बॉडी के अंदर होता है कि प्लांट की बॉडी के अंदर हज़ारों ऐसे मैकेनिज्म हैं जो एक्सोजीनियस रिदम शो कर रहे होते हैं, जो एंडोजीनियस रिदम शो कर रहे हैं। ठीक है, कुछ जो है ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद ही एक्सोजीनियस में सिर्फ एक्सटर्नल और इंटरनल स्टिमुलाई की बात कर रहे हैं ना, तो ज़रूरी नहीं है, बहुत ऐसे मैकेनिज्म है ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद बाद रिपीट हो रहे होते हैं, जो साल साल बाद रिपीट हो रहे हैं, जैसे फ्रूटिंग है वो साल बाद हर प्लांट के अंदर रिपीट हो रही होती है, जबकि जो स्टोमेटा क्लोजिंग और ओपनिंग है वो हर ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद जो है वो कंट्रोल हो रही होती है। ठीक है, यहाँ पर येलो बॉक्स है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुछ साइंटिस्ट ने ट्राई की थी कि उन्होंने क्या किया कि जो हमारी फ्रूट फ्लाई है ड्रोसोफिला है, जो हमारे घरों में पाई जाती है, उसको एक ख़ास एक्सपोजर दिया, ख़ास कंडीशन के अंदर रखा है। रोज़ उसको फिफ्टीन जनरेशन तक उसको एक ख़ास कंडीशन के अंदर रखी गए हैं, रखी गए हैं, रखी गए हैं। फिफ्टीन कंसेक्टिव जनरेशन उन्होंने उसको एक ख़ास कंडीशन को एक्सपोजर किया, ख़ास कंडीशन के अंदर रखा गया। अब इसका रिजल्ट क्या हुआ है कि फिफ्टीन जनरेशन के बाद उनके अंदर जो ट्वेंटी फोर आवर रिदम का जो क्लॉक सेट था वो ख़त्म हो गया, वो ख़त्म हो गया। इसका मतलब क्या है कि इन जो एक्सटर्नल या इंटरनल जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई हैं वो किसी न किसी तरीके से इंटरनल जो बॉडी है उसको इफ़ेक्ट कर रहे होते हैं। अगर आप अपना एक्सटर्नल इन्वायरमेंट चेंज कर रहे हो और कंटिन्यूसली चेंज करते जा रहे हो तो जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी है वो अपने आप को उसके मुताबिक ढालने के लिए पहले तो वो उसको रिएक्ट करती है, रिएक्शन देने के बाद वो अपने आप को उसके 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 मुताबिक ढालने की ट्राई करती है। ठीक है, अब हमने ख़ास फ्रूट फ्लाई को ख़ास कंडीशन के अंदर अब फिफ्टीन जनरेशन तक रखा। फिफ्टीन जनरेशन के बाद हमने क्या देखा कि अब अब फिफ्टीन जनरेशन से पहले जो वो एक पीरियडिक कर रही थी, डाई अर्नल जो रिदम कर रही थी हर ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद अब वो ख़त्म हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमने उसका एक्सटर्नल इन्वायरमेंट बिल्कुल चेंज कर दिया है। ये सिंपल सी एग्जांपल ये बिल्कुल ऐसी है, अगर आप नौ की बजाय बारह बजे सोना शुरू हो जाएँ तो आपकी बॉडी पहले दो तीन दिन तो रिएक्ट करेगी, ठीक है, आपको नौ बजे थोड़ा नौ बारह बजे के दरमियान कहीं ना कहीं नींद आना शुरू होगी, लेकिन दो या तीन दिन गुजरने के बाद आपकी बॉडी आपका जो क्लॉक है वो नौ की बजाय बारह बजे पे सेट कर देगी और आपको रोज़ बारह बजे नींद आएगी। ठीक है जी, तो ये होते हैं biological clocks and circadian rhythm के जो बॉडी को हर एक ख़ास इंटरनल के बाद रिस्पॉन्स करने पर मजबूर कर रहे होते हैं। तो आज आपने यहाँ तक याद करना है। फ़ी अमान।